आज मैं बना रही हूँ Vegetable Raita, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है और बहुत ही हेल्दी भी होता है। इसको बनाना इतना आसान है कि आप इसे 10 मिनट में बना के एकदम जल्दी से तैयार कर सकते हैं। और ये होटल रेस्टोरेंट में जब भी हम खाना खाने जाते हैं, इस तरीके का रायता आता है, वो बहुत ज़्यादा tasty लगता है। तो आज हम घर पे बनाएंगे सेम वही तरीके से, वही टेस्ट होगा और बहुत ही जल्दी बनेगा। इसके लिए मैंने एक कप दही ले लिया है। दही थोड़ा सा गाढ़ा होना चाहिए और दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। और इसे हम इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप हाँ, इसे चम्मच से भी कर सकते हैं इस तरीके से और विस्कर से भी कर सकते हैं। तो मैंने इसको एकदम स्मूथ से इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है इस तरीके से। दही बिल्कुल अच्छा सा स्मूथ हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक बारी कटा हुआ खीरा। खीरे को मैंने इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है और एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। एकदम बारीक काट लेना है प्याज को भी। और मैंने दो टमाटर लिए थे, इनको भी बारीक बारीक काट लिया है। और टमाटर का जो है बीज मैंने हटा दिया है, बीज नहीं डालने हैं इसमें। और दो मैंने हरे मिर्ची ली है एकदम बारीक बारीक कटी हुई। और अब हम इसमें डालेंगे आधी चम्मच भुना हुआ जीरे का पाउडर। जीरे को भून लेना है, उसका पाउडर बना लेना है। और आधी छोटी चम्मच डालना है इसमें काला नमक और आधी छोटी चम्मच डालना है इसमें नमक। तो अब हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर। और अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें भुना हुआ जीरे का पाउडर ज़रूर डालें, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसका। और काला नमक भी ज़रूर डालना है। तो इन दोनों चीज़ों से बहुत ही अच्छा फ्लेवर और टेस्ट आएगा रायते में। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरीके से। ये देखिए बिल्कुल अच्छा सा क्रीमी सा इसका ये रायता बन के तैयार होगा। दही थोड़ा गाढ़ा होगा तो ही हमारा रायता अच्छा बनेगा। अगर दही पतला होगा तो उसमें थोड़ा सा क्रीमी और गाढ़ा नहीं बनेगा तो थोड़ा पतला हो जाएगा रायता हमारा और उसका टेस्ट इतना बढ़िया नहीं आएगा। तो दही थोड़ा गाढ़ा होना चाहिए और खट्टा कम होना चाहिए। तो अब हम क्या करेंगे, इसे एक सर्विंग बाउल में इस तरीके से डाल देते हैं। और ये देखिए कितना क्रीमी बना है और कितना बढ़िया लग रहा है और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है। मैं इसको हमारे घर पे हमेशा बनाती हूँ क्योंकि हमारे घर में ये सबको बहुत पसंद है रायता इस तरीके का। और ये देखिए इतना बढ़िया बन के तैयार हुआ है ये। इसके ऊपर से थोड़ा सा इस तरीके से भुना हुआ जीरे का पाउडर डाल देंगे और दिखने में भी सुंदर दिखेगा ये और खाने में भी इसका स्वाद और बढ़ जाएगा। तो इसके ऊपर से हम थोड़ा सा डालेंगे लाल मिर्ची का पाउडर और ऊपर से मैंने फिर से लगा दिया एक पुदीने का पत्ता जो दिखने में अच्छा लगे। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।